वेलकम स्टूडेंट्स, आप सभी के अपने चैनल SKM study पे आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में जैसा कि आपको कल बताया गया था कम्युनिटी टैब में कि Narration को पढ़ने वाले हैं, Narration के सब पूरे टॉपिक को इसमें कवर करेंगे और जो भी चीज़ें हैं इसमें आज डिस्कस ही कर लेंगे और एग्जाम्पल सहित आपको बहुत अच्छी तरीके से एग्जाम्पल सहित इसमें बता दिया जाएगा। और हाँ, थोड़ा रुकिए, यहाँ पे क्या है कि SKM study, SKM study आपका टेलीग्राम चैनल है, इसको भी subscribe कर लीजिए और वहाँ पर इसका Pdf फ्री में बिल्कुल आपको मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में आप लोग देख लीजिएगा। सबसे पहले हम जानते हैं Narration। Narration यानी कि डायरेक्ट स्पीच और इनडायरेक्ट स्पीच। डायरेक्ट स्पीच का मतलब हम किसी को सामने से डायरेक्ट कहते हैं, इनडायरेक्ट स्पीच अपनी बात को किसी दूसरे के द्वारा कहलवाते हैं। जैसे कि डायरेक्ट में क्या होता है स्टूडेंट, पहले इसको समझ लीजिए। Narration, Narration में क्या होता है, कथन। कथन मीन्स होता है, कथन हमारा दो प्रकार से होता है, एक डायरेक्ट होता है और एक इनडायरेक्ट होता है। डायरेक्ट का क्या मतलब होता है स्टूडेंट, डायरेक्ट हम क्या कहते हैं कि जो अपनी बात होती है वो किसी से डायरेक्ट अपने द्वारा ही कहते हैं, ठीक है, अपने द्वारा किसी को हम अपनी बात डायरेक्ट तरीके से बताते हैं, डायरेक्ट मतलब उसके प्रत्यक्ष रूप में बताते हैं। और इनडायरेक्ट का मतलब क्या हुआ कि जो हमारी बातें हैं उसको हम क्या करते हैं स्टूडेंट्स कि दूसरे के द्वारा हम अपनी बातें कहलवाते हैं। इसी आधार पर इसकी परिभाषा भी दी जाती है। जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं इसकी डिफिनेशन क्या है, Narration मीन्स स्टेटमेंट्स, यानी कि Narration मीन्स क्या होता है, स्टेटमेंट्स। स्टेटमेंट्स क्या होता है, कथन, ठीक है। और स्टेटमेंट्स के बाद आप देखते हैं we may report the words of a speaker in two ways, यानी कि जो हमारी रिपोर्ट होती है उसको हम दो तरीके से आ, किसी को बताते हैं, या तो प्रत्यक्ष रूप में बताते हैं या किसी दूसरे के द्वारा हम कहलवाते हैं। तो उसी को हम क्या कहते हैं, हम अपना कथन कहते हैं। तो कथन आपको समझ में आ गया, एक डायरेक्ट होता है, एक इनडायरेक्ट होता है। तो डायरेक्ट तरीके से कैसे हम कहते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे देख सकते हैं कुछ एग्जाम्पल जरिए आपको समझा देता हूँ और अच्छी तरीके से समझाता हूँ। यहाँ पर देखिए, मैं बीमार हूँ, मैं बीमार हूँ स्कूल नहीं आऊँगी। यहाँ पे क्या दिया गया है, मैं बीमार हूँ, मैं बीमार हूँ स्कूल नहीं आऊँगी। मैं तो यहाँ प्रत्यक्ष तरीके से कह रही हूँ। अब इसी बात को अगर हम दूसरे के तरीके से कहलवाएंगे तो इसको भी देख लीजिए स्टूडेंट्स, जैसे हम दूसरे के तरीके से कहलवाते हैं तो इसमें क्या होगा कि वह बीमार है, वह बीमार है, वह स्कूल नहीं आएगी। जैसे कि देखिए इसमें पहले में सेंटेंस में क्या था कि मैं बीमार हूँ स्कूल नहीं आऊँगी, यहाँ तो स्वयं कह रही है, किसी दूसरे के सामने करे, और जो दूसरा है जैसे कि एक व्यक्ति यहाँ पे है, यहाँ पे आप लोग समझने की ज़रूरत है, जैसे कि ये कोई, आ, व्यक्ति है और ये दूसरा व्यक्ति यहाँ पे है, ठीक है। तो ये व्यक्ति इससे क्या कह रहा है कि मैं बीमार हूँ स्कूल नहीं आऊँगी। अब ये व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से जाकर कहेगा कि वह बीमार है, वह स्कूल नहीं आएगी। तो इससे आप लोग को समझ में आ जाएगा कि जो हमारा, आ, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट है, इसका मतलब आपको समझ में आ गया होगा कि जो हमारी बात है किसी दूसरे के द्वारा किसी दूसरे को कहलवाना ही इनडायरेक्ट स्पीच के अंतर्गत आता है कि हम अपनी बात को किसी दूसरे के द्वारा भेज रहे हैं दूसरे की तरफ, तो इसी को हम क्या कहते हैं, इनडायरेक्ट स्पीच कहते हैं। तो स्टूडेंट्स आपको समझ में आ गया होगा कि कथन हम क्या कहते हैं, कथन को कितनी तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। कथन को हम दो तरीके से डिफाइन कर सकते हैं, यहाँ पे आपको बता दिया गया डायरेक्ट स्पीच और इनडायरेक्ट स्पीच।
डायरेक्ट स्पीच में हमारा क्या हो, जो अपनी बात को डायरेक्ट स्वयं किसी से हम कहें, और इनडायरेक्ट स्पीच में क्या होता है कि जो हमारी बात है किसी दूसरे के द्वारा हम दूसरे को बताने का प्रयास करते हैं उसमें, इसी को हम क्या कहते हैं, इनडायरेक्ट स्पीच कहते हैं। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। फिर चलते हैं आगे और आगे हम पढ़ते हैं। आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं, इसमें हर एक चीज़ें आपको डिस्कस की जाएंगी और अच्छी तरीके से बताई जाएंगी। तो चलिए देखते हैं आगे। जैसे कि हम यहाँ पर इसमें कुछ चीज़ें होती हैं जिससे को हम यानी कि डायरेक्ट स्पीच को इनडायरेक्ट स्पीच में बदलने के लिए, जैसे कि डायरेक्ट जो हमारा होता है सेंटेंस उसको हम इनडायरेक्ट सेंटेंस में बदलने के लिए कुछ रूल्स हैं, कुछ नियम्स हैं, पहले उसको समझ लेते हैं। इसमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं उसको भी समझ लेते हैं, तो उसके बाद आपको हम अच्छी तरीके से बताएंगे। तो स्टूडेंट्स जो हमारे नए हैं चैनल क्या कर लें, subscribe कर लें, ठीक है, subscribe कर लें। और जो स्टूडेंट्स हमारे पुराने हैं चैनल को क्या कर दें, शेयर कर दें, शेयर कर दें और लाइक कर दें। और फिर हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देखते हैं। और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिए, क्योंकि लास्ट में जो आपको एग्जाम्पल्स बताए जाएंगे बहुत ही एग्जैक्ट तरीके से बताए जाएंगे और अच्छी तरीके से बताए जाने वाले हैं। तो यहाँ तक आपको कुछ समझ में आ गया होगा। कथन और कथन हमारा यानी कि Narration के बारे में समझ में आ गया होगा। Narration के बाद डायरेक्ट स्पीच और इनडायरेक्ट स्पीच के बारे में आपको समझ में आ गया होगा। फिर चलते हैं आगे। आगे हम कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल जैसे हमारा यहाँ दिया गया है राम सेठ, राम ने कहा आई गो टू स्कूल, मैं स्कूल जाता हूँ, ठीक है। राम ने क्या कहा, मैं स्कूल जाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए दो वर्ड आए हैं, यहाँ पे देखिए राम सेड और आई गो टू स्कूल, यहाँ पे दो चीज़ों का डिस्कस हुआ है। तो यहाँ पे आप देखेंगे जो राम सेड है ये हमारा क्या होगा, रिपोर्टिंग वर्ब का काम करेगा। क्या करेगा, रिपोर्टिंग वर्ब का काम करेगा। और जो हमारी कामा के अंदर चीज़ें होती हैं वो रिपोर्टेड स्पीच का काम होती है। यानी रिपोर्टेड स्पीच जो बातें हम कहते हैं उसे हम क्या कहते हैं, रिपोर्टेड स्पीच कहते हैं। अगर हम इसका क्या बनाएंगे, अगर इसका हम इनडायरेक्ट बनाना चाहेंगे तो हम जो ये कामा है इस कामा को हटा करके क्या लगाते हैं, डेट लगा देते हैं। उसके बाद जो सेंटेंसेस है उसको हम चेंज करते हैं। जैसे आप यहाँ देख रहे हैं प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस देख रहे हैं, तो प्रेजेंट इंडिफिनिट का हम चेंज क्या करेंगे, पास्ट इंडिफिनिट में चेंज करेंगे। अब ये चेंजेस हम आपको आगे बताएंगे कुछ देरी के बाद कि हम कौन सा टेंस किस टेंस में चेंज कर रहे हैं, टेंस टू टेंस की बात करेंगे और अच्छी तरीके से एग्जाम्पल के जरिए आपको हम बता देंगे कि कौन सा टेंस किस टेंस में चेंज होगा और अच्छी तरीके से आपको समझा देंगे। तो पहले हम देखेंगे इस सेंटेंस को चेंज करके देखते हैं। जैसे आपको जो कामा के बाहर चीज़ें मिलते हैं आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे मिलेगा आपको क्या, रिपोर्टिंग वर्ब। यह रिपोर्टिंग वर्ब हमारी होगी। और अगर हम इसके कामा के, अम, अंदर देखेंगे तो हम क्या मिलेगा, रिपोर्टेड स्पीच मिलेगा। यहाँ पे आपको दो चीज़ें मिलने वाली हैं इस सेंटेंस में। तो चलिए इसको, इसको हम, अ, अच्छी तरीके से इसको इनडायरेक्ट बनाते हैं और आप देखते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि राम सेड, राम ने कहा कि दैट यानी कि कहा कि he went, he went to go to school, वह स्कूल गया, वह स्कूल गया। राम ने किसी दूसरे से कहा, यानी कि जो राम है किसी दूसरे से कह रहा है, दूसरे व्यक्ति अगले नेक्स्ट पर्सन थर्ड पर्सन से क्या कह रहा है कि वह स्कूल गया, और यह व्यक्ति जो राम के सामने खड़ा हुआ है यहाँ कह रहा है कि आई गो टू स्कूल, मैं स्कूल जाता हूँ। तो यहाँ इसकी बात आपको समझ में आ गई होगी। ये दो चीज़ें आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई। पहला बात हम क्या करते हैं, जो कामा है उसको हटा करके सिर्फ डैट का प्रयोग करते हैं। इसमें डैट का प्रयोग करेंगे तभी हम इसको इनडायरेक्ट स्पीच में बदलने की बदल सकते हैं, अन्यथा ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो चलिए देखते हैं कुछ वर्ड आएंगे आपको सेंटेंसेस में जो आपको चेंज करने की ज़रूरत रहेगी। जैसे कि कुछ, अ, हमारे वर्ड आएंगे, जैसे हम देखेंगे यहाँ पे विल, अगर विल आएगा कहीं सेंटेंस में, अगर इसका इनडायरेक्ट बनाएंगे तो क्या हो जाएगा, विल का वुड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वुड हो जाएगा। उसके बाद नाउ का क्या हो जाएगा, देन, नाउ का क्या हो जाएगा, देन हो जाएगा। हियर का दियर हो जाएगा। उसके बाद टुडे का दैट डे हो जाएगा। दीज का दोज हो जाएगा। टू नाइट का दैट नाइट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, टू नाइट को हम किस में बदल देंगे, डैट नाइट में बदल देंगे। ये चीज़ें आपको बिल्कुल भी याद करने की जरूरत है क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ये। ये इसके बिना आप इनडायरेक्ट स्पीच को नहीं बना सकते हैं। तो स्टूडेंट्स आप क्या कर लीजिए, इन सबको आपको लिख करके याद करना है, और अगर याद नहीं होता है तो आप हमसे Pdf भी ले सकते हैं। SKM study आपका टेलीग्राम चैनल है, उस पर जा कर के आपको Pdf को डाउनलोड कर लेना है, आप अच्छे से पढ़ तैयारी कर लेनी है। तो यहाँ पे नाउ, नाउ का क्या हो जाएगा, देन, हियर का दियर, टुडे का दैट डे और दीज का दोज हो जाएगा। यहाँ पे आपको समझने वाली है दियर कौन सा होगा, T H E R E there होगा। आपका टी एच आई आर भी होता है तो उसको नहीं लिखना है, यहाँ पे टी एच ई आर ई को लिखना है। और टुडे क्या हो जाएगा, दैट डे हो जाएगा। उसके बाद दीज का दोज हो जाएगा, टू नाइट का दैट नाइट हो जाएगा। यहाँ पे इतना इन चीज़ें। उसके बाद देखते हैं और कौन सा चीज़ें हैं, तो यहाँ पे देखेंगे क्या, इसको देख लीजिए आप students, last night, last night का क्या हो जाएगा, द प्रीवियस नाइट. क्या हो जाएगा, द प्रीवियस नाइट. इसको भी आपको याद करने की जरूरत है क्योंकि आगे सेंटेंसेस में ये चीज़ें मिलने वाली हैं। उसके बाद यस्टरडे का द प्रीवियस डे, यस्टरडे क्या हो जाएगा, द प्रीवियस डे. टुमारो का दैट नेक्स्ट डे या द फॉलोइंग डे. ये चीज़ें आपको इसमें यानी कि टुमारो का दो चीज़ें बना सकते हैं, पहला क्या है द नेक्स्ट डे और द फॉलोइंग डे, ये आपको बन जाएगा। तो इसको आपको बिल्कुल भी पढ़ने की ज़रूरत है, आपको बिल्कुल भी इसको याद करने की ज़रूरत है, इसके बिना आप इनडायरेक्ट स्पीच बनाना असंभव है। तो यहाँ पे आपको कथन समझ में आ गया, Narration समझ में आ गया, उसका एग्जाम्पल समझ में आ गया, रिपोर्टिंग वर्ब समझा दिए, रिपोर्टेड स्पीच समझ, समझा दिए और कैसे हम बनाते हैं उसको भी समझा दिए हैं। बिल्कुल कोई भी चीज़ इसमें छूटी नहीं है और अच्छी तरीके से आपको समझाया गया। आशा करते हैं कि आपको बिल्कुल भी समझ में आ गया होगा। यहाँ पे चलते हैं लास्ट वीक। देखिए लास्ट वीक का हम क्या हो जाएगा, द प्रीवियस वीक. क्या हो जाएगा, द प्रीवियस वीक हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे लास्ट वीक क्या हो जाएगा, द प्रीवियस वीक, इसको बनाएंगे हम। यहाँ तो आपको समझ में आ गया होगा। फिर उसके बाद देखते हैं क्या चीज़ें इसमें, कैसे हम चेंजेस करेंगे। इसके बाद हम टेंसेस को चेंज करके देखते हैं, टेंस को कैसे भी टेंस करेंगे। हम इसमें दो पार्ट क्यों नहीं बना रहे हैं Narration का, क्योंकि दो पार्ट बनाएंगे तो आपको समझने में दिक्कत होगी, अलग-अलग वीडियो हो जाएंगे। लेकिन इसमें हम जो Narration है आपका एक ही पार्ट में पूरी चीज़ें समझाने का प्रयास किए हैं, तो आपको अच्छी तरीके से समझ में भी आ जाएगा।
एक ही बार में आपको पूरी चीज़ें क्लियर होने वाली हैं। तो बिल्कुल भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे कि कि पार्ट वाइज मिलेगा Narration का भी, Narration का आपका एक ही पार्ट मिलेगा और वो भी SKM study पर मिलेगा। और अगर आपका इसका Pdf भी मिलेना है तो आपको SKM study Telegram channel पर भी उसको मिल जाएगा। चलिए चलते हैं आगे, टेंस को कौन सा टेंस किस टेंस में चेंज होगा उसको भी डिस्कस करते हैं और जानते हैं अच्छी तरीके से एग्जाम्पल सहित। बिल्कुल आपको घबराने की जरूरत नहीं। चलिए चलते हैं नेक्स्ट। और यहाँ पे देखिए जैसे लास्ट मंथ, लास्ट मंथ का क्या हो जाएगा, द प्रीवियस मंथ, क्या हो जाएगा, द प्रीवियस मंथ। उसके बाद नेक्स्ट मंथ का क्या हो जाएगा, अ मंथ आफ्टर, क्या हो जाएगा, अ मंथ आफ्टर हो जाएगा। उसके बाद चेंज टेंस, चेंज टेंस यानी कि अब कौन सा टेंस किस चेंज, किस टेंस में चेंज करेंगे और कितने टेंसेस को हम चेंज कर सकते हैं उसको भी डिस्कस करेंगे स्टूडेंट्स बहुत ही अच्छी तरीके से। आप बस हमारे साथ बने रहिए, यहाँ पर आपको देखने की ज़रूरत है। तो पहले हम देखेंगे प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस को किस में चेंज करते हैं। यहाँ पे देखने वाली बात है पास्ट इंडेफिनिट टेंस में चेंज करते हैं। तो हम इसका एक एग्जांपल समझ लेते हैं इनडायरेक्ट स्पीच से डायरेक्ट स्पीच बदलने के लिए। जैसे यहाँ पे क्या किया है, said, he said, he said का मतलब क्या हुआ, रिपोर्टिंग वर्ब। ये हमारा क्या हो गया, आर वी इसको कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में रिपोर्टिंग वर्ब, ठीक है। अगर हम यहाँ पे बात करेंगे आर एस, आर एस हमारा क्या है, रिपोर्टेड स्पीच। यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में आपको आर एस जानने की ज़रूरत है, रिपोर्टेड स्पीच। तो दो चीज़ें आगे मिल गई हमारी, यहाँ पे मिल गया रिपोर्टिंग वर्ब, यहाँ मिल गया रिपोर्टेड स्पीच। अगर हम इनडायरेक्ट बदलते हैं तो क्या मिलता है, सबसे पहले इसको कामा को हटाते हैं, डेट लगाते हैं और जो हमारी रिपोर्टिंग वर्ब है उसे, उसे उसको वैसे ही लिख देते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे ही सेड, ही सेड लिखेंगे, उसके बाद इसमें कामा को हटाएंगे, क्या लिखेंगे, दैट, दैट लिखेंगे। उसके बाद देखिए स्टूडेंट्स, अगर हम आई को चेंज, आई को हम किस आधार पर चेंज करते हैं, रिपोर्टिंग वर्ब के आधार पर चेंज करते हैं, यानी कि वह कह रहा है इसलिए हम यहाँ पर ही का ही प्रयोग करेंगे, क्योंकि मैं नहीं कह रहा हूँ। यानी कि अब क्या हो गया, तीसरे पर्सन की बात आ गई। तीसरे पर्सन को जब हम कहेंगे तो वह ही कहेगा, न कि ये कहेगा। जो हमारा फर्स्ट पर्सन था ये नहीं कहेगा, जो हमारा तीसरा पर्सन था वह कहेगा। जैसे कि आप कह दिए कि मैं बाज़ार जा रहा हूँ, इसे यही बात दूसरे समय किसी दूसरे से, जैसे कि यह व्यक्ति जो है इसको भी आप लोग समझ लीजिए ना कि कन्फ्यूज़न ना हो। जैसे हम, हमारा रिपोर्टिंग वर्ब है कोई, रिपोर्टिंग वर्ब जैसे कि वह कोई व्यक्ति है, किसी से आप कह रहे हैं कि मैं बाज़ार जा रहा हूँ, आप दूसरे व्यक्ति से मेरी बात जा कर के कह दीजिए, तो आप उसको किस तरीके से बताएंगे, जैसे इस तरीके से बताएंगे कि वह बाज़ार जा रहा है। जैसे हम कह दें कि मोहन, मोहन जो है कह रहा है कि मैं बाज़ार जा रहा हूँ, लेकिन अगर हम इसी तीसरे व्यक्ति को कहेंगे तो तीसरे व्यक्ति को कैसे समझाएंगे कि वह बाज़ार जा रहा है, तीसरा व्यक्ति से हम इस तरीके से बताएंगे। अगर आप वहाँ पे मैं लगा देंगे तो आप खुद ही बाज़ार जा रहे हैं, तो बताने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। इसलिए वहाँ पर अगर हम तीसरे व्यक्ति की बात करेंगे तो वहाँ पे वह बाज़ार जा रहा है, दूसरे की बात हम बताएंगे, तो आपको यहाँ समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं आगे।
अब क्या किए हैं, कामा को हटा दिए हैं। उसके बाद क्या किए हैं कि दैट का प्रयोग कर दिए हैं, यहाँ पे दैट का प्रयोग हो गया। उसके बाद आई को रिपोर्टिंग वर्ब के अनुसार हम क्या कर दिए, ही कर दिए। ही को अब देखिए प्रेजेंट इंडिफिनिट को पास्ट इंडिफिनिट में चेंज करने के लिए क्या करते हैं, उसमें जो वर्ब होती है मेन वर्ब हमारी उसको हम सेकंड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। उसमें क्या करते हैं, सेकंड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। तो सेकंड फॉर्म में हमारा क्या हो जाएगा, गो वेंट गॉन। इसका सेकंड फॉर्म गो क्या हो जाएगी, वेंट। तो ही वांटेड, ही वांटेड, देखिए यहाँ पे वांट, वांट मीन्स क्या होता है, चाहना। तो इसकी सेकंड फॉर्म क्या हो जाएगी, ही वांटेड। ये तो हमारा क्या हो गया, ये हमारी क्या हो गई, जो अदर वर्ड्स है वो हो जाएगा इसमें। तो सब्जेक्ट और वर्ब पहले लिखेंगे, वर्ब का ही चेंज करेंगे, ये हमारी सहायक क्रिया हो जाएगी, तो उसको दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वेंट, वांट का क्या हो जाएगा, वांटेड। इसकी सेकेंड फॉर्म क्या हो जाएगी, वांटेड टू गो होम। क्या हो जाएगा, to go home. He said that he wanted to go home. यहाँ पे आपका ये बन गया इनडायरेक्ट स्पीच। आपको समझ में आ गया होगा मेरे प्यारे स्टूडेंट्स। तो आगे चलते हैं, अगर समझ में आ गया तो एक बार प्लीज़ लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए कि हाँ हाँ सर जी हमको समझ में आ गया। तो अब चलते हैं आगे, आगे देखते हैं कौन सा सन, जो हमारा टेंस है वो कौन से टेंस में चेंज होने वाला है। आपको बिल्कुल भी समझने की ज़रूरत है यहाँ, बस आप लोग टेंस टेंथ में पढ़े होंगे, अगर नहीं पढ़े होंगे तो टेंस का भी वीडियो आप लोग कमेंट करेंगे ज़रूर बताया जाएगा। ये एक शुरू तरीके से आपको टेंस भी बता दिया जाएगा, कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं। आपको हम पूरी तरीके से हेल्प करेंगे इंग्लिश को पढ़ने में, इंग्लिश को आपको अच्छी तरीके से समझा दिया जाएगा। तो ये चीज़ें आपको बताने के बाद आपको एक्सरसाइज भी कराई जाएगी और डेली का डेली एक्सरसाइज आपको मिलेगा इसका, ठीक है। तो यहाँ पे चलते हैं आगे, आगे हमारा कौन सा टेंस मिलने वाला है, तो आगे हमारा मिलने वाला है प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। यहाँ पे देखेंगे प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस को हम किस में चेंज करेंगे, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में। जैसे इसमें क्या करता है, रहा हूँ, रही हूँ। अगर हम पास्ट कंटि यहाँ प्रेजेंट इसी चलिए बता देते हैं, इसकी पहचान बता देते हैं। तो पहचान में क्या करेंगे, किसमें, जैसे किसमें पहचान क्या होती है, रहा हूँ, रहे हूँ, ये चीज़ें आती हैं। उसके बाद इसमें अगर पास्ट कंटिन्यूअस की बात करें, रहा था, रही थी, रहे थे, ये चीज़ें आती हैं। तो आपको बिल्कुल भी समझ आ गया होगा यहाँ पे past present continuous tense, past continuous tense. अब चलते हैं इसमें एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल क्या दिया गया है, ही सेड that, यानी कि वह कहती है, वह क्या कहती है, वह कहती है कि I am, I am going today, मैं आज जा रही हूँ, मैं आज जा रही हूँ, यानी कि वह किसी से कह रही है कि मैं आज जा रही हूँ। अब जो वह है किसी दूसरे व्यक्ति से जाएगा बताएगा, तो यहाँ पर भी आपकी जो सब्जेक्ट है चेंज होगी रिपोर्टिंग वर्ब के अनुसार। देखिए कैसे चेंज हो रही है, आपको भी समझने की जरूरत है। जैसे कि वह कह दिया कि सी सेड, वह कहती है दैट, कामा को हटाएंगे दैट लगाएंगे तो क्या हो जाएगा दैट। अब यहाँ पे देखिए रिपोर्टिंग वर्ब के अनुसार ही यहाँ पे क्या होगी, हमारी सब्जेक्ट चेंज हो जाएगी। तो यहाँ पे शी है तो यहाँ पे शी हो जाएगी, क्योंकि जो बातें हैं हमारी शी ही कह रही है, और जो हमारी लड़की है कि कोई व्यक्ति है, जो कोई लड़की है वही यह बात कह रही है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगी, शी अब देखिए यहाँ पे पास्ट कंटिन्यूअस की बात करेंगे तो वहाँ पे वाज वर जो हमारी सहायक क्रिया होती है यहाँ पे होती है, और इज एम आर यहाँ पर प्रेजेंट कंटिन्यूअस में होती है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, she was going that day. अब यहाँ पे देखिए आपको बताया गया था टुडे का क्या हो जाएगा, दैट डे. अब आपको वो भी वर्ड आपको यूज़ होने जा रहे हैं तो इसको भी आप लोग को बिल्कुल रटने की ज़रूरत है। यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, she was going that day, today का क्या हो जाएगा, दैट डे हो जाएगा। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। आगे चलते हैं, present perfect tense. Present perfect tense को किसमें बदलेंगे, पास्ट परफेक्ट टेंस में बदलते हैं। इसमें देखिए इसको भी समझ लेते हैं। इसमें सहायक क्रिया क्या आती है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में हैज़ या हैव आती है। और अगर हम पास्ट परफेक्ट की बात करें इसमें सहायक क्रिया क्या आती है, हैड आती है। तो चलिए चेंज करके इसमें देखते हैं कैसे चेंज होगा। तो यहाँ पे देखेंगे माय फादर सेड, मेरे पिताजी ने कहा कि आई हैव कम, मैं आया। क्या हुआ, मैं आया, ठीक है। तब यहाँ पे देखिए मैं आ चुका हूँ, ठीक है, मैं आ चुका हूँ या मैं आया, यहाँ पे दोनों एक ही बात है। तो या क्या मैं आया हूँ, यहाँ पे ये भी चीज़ें कह सकता हूँ। तो चलिए देखता हूँ, यहाँ पे देखते हैं क्या चीज़ों का। माय फादर सेड, अब कामा को हटाएंगे, यहाँ पे लगा देंगे दैट, क्या लगा देंगे, दैट का प्रयोग कर देंगे। उसके बाद देखिए अब क्या कह रहा है कि he had come, he had come. यहाँ पे देखिए अब इसके अनुसार माय फादर के अनुसार क्या हो जाएगा, वह यहाँ पे सहायक क्रिया यानी कि जो हमारा सब्जेक्ट क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ क्या है, एक पुरुष है तो इसके लिए क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा, ही। अब सहायक क्रिया हमारी क्या हो जाएगी, हैड कम। यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा, चेंजेस समझ में आ गए होंगे, तो आपको समझ में आ गया होगा बिल्कुल। चलते हैं आगे, आगे हम पढ़ते हैं क्या चीज़ें हमारी दी गई हैं। Present perfect continuous tense, past perfect continuous tense. चलिए इसको भी चेंज कर लेते हैं। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को कंटिन्यूअस टेंस किसमें चेंज करेंगे, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में चेंज करेंगे। तो यहाँ पे देखिए दे सेड, दे सेड वे का उसने उन्होंने कहा, यहाँ पे दे की बात करेंगे दे क्या हो जाएगा, उन्होंने, उन्होंने कहा he have been, he have been working since morning. क्या हो जाएगा, he have been working since morning, वह कल सुबह से ही कार्य कर रहा है। तो यहाँ पर, यहाँ पे देखिए प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है। अब इसको हम चेंज करेंगे पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में। यहाँ पे हैज़ या हैव और बीन लगता है और समय देता है। जो हमारा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है इसमें समय भी ऐड हो जाती है। तो यहाँ पे चलिए देखते हैं। अब देखिए इसको चेंज करने के लिए कैसे करते हैं। तो दे सेड, उन्होंने कहा दैट की they had been working since morning. यहाँ पे देखिए हैव का क्या हो जाएगा, हैड बीन हो जाएगा। उसके बाद देखिए इसके अनुसार सब्जेक्ट के अनुसार जो रिपोर्टिंग वर्ब में सब्जेक्ट होता है इसके अनुसार हमारी क्या होती है, चेंज होती है, जो हमारी सहायक यानी जो सब्जेक्ट है उसके अनुसार चेंज होगा। तो इस दे ही है तो यहाँ पे भी दे हो जाएगा। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं आगे, आगे कौन सा टेंस बचा हुआ है, आपको टेंस भी जान लेने की जरूरत है कौन कौन से टेंस चेंज हो रहे हैं, ठीक है। पहला हमने बताया प्रेजेंट इंडिफिनिट, दूसरा हमने बताया प्रेजेंट इंडिफिनिट का किसमें चेंज हो रहा है, पास्ट इंडिफिनिट में। और जो हम बताएंगे प्रेजेंट कंटिन्यूअस का पास्ट कंटिन्यूअस में, प्रेजेंट परफेक्ट का पास्ट परफेक्ट टेंस में और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस का पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में चेंज हो रहा है। अब आगे चलते हैं, आगे कौन सा टेंस बच रहा है उसको भी डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए हमारा नेक्स्ट टेंस कौन सा है, पास्ट इंडिफिनिट टेंस को हम पास्ट परफेक्ट टेंस में बदलते हैं। अगर आपका कहीं पे आ गया पास्ट इंडिफिनिट टेंस, तो पास्ट इंडिफिनिट टेंस को अभी देखिए जो हमारा प्रेजेंट इंडिफिनिट था किसमें चेंज हो रहा था, पास्ट इंडिफिनिट में। अब यहाँ पे भी आ गया कि पास्ट इंडिफिनिट का भी चेंज होता है सर, इसको भी जान लेते हैं। चलिए देखते हैं पास्ट इंडिफिनिट का किसमें चेंज होगा, पास्ट परफेक्ट टेंस में। इसको भी जान लीजिए आप कैसे चेंज करेंगे हम। तो यहाँ पे देखिए इसका एग्जाम्पल, माई मदर सेड, मेरी माता जी ने कहा कि I went to Delhi, मैं दिल्ली आई या गई हूँ, ठीक है। तो मैं दिल्ली गई हूँ। तो यहाँ पे देखिए इसका पास्ट परफेक्ट टेंस में कैसे चेंज होता है। तो यहाँ पे देखिए माई मदर सेड, अब कामा को हटाएंगे, दैट का प्रयोग करेंगे। यहाँ तक तो आपको बिल्कुल भी समझ में आ रहा होगा। उसके बाद क्या करेंगे कि सी, अब देखिए माई मदर है तो मदर क्या है हमारी, स्त्रीलिंग है, स्त्री के लिए क्या करते हैं सी का प्रयोग करते हैं और पुरुष के लिए ही का प्रयोग करते हैं। तो क्या हो जाएगा सी। अब उसमें सहायक क्रिया क्या होती है, हैड होती है और वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं, गो वेंट गान। यहाँ पे पा, पास्ट इंडेफिनिट में क्या करते हैं, वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग करते हैं, जबकि इसमें क्या करते हैं वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। तो सी हैड, इसमें क्या लगता है, हैड लगता है। उसके बाद वर्ब आती है, मेन वर्ब आती है, she had gone to Delhi. आपको समझ में आ गया होगा। चलते हैं आगे। तो स्टूडेंट्स आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं, आप बोला प्लीज़ लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए। चैनल पर जो बच्चे हमारे नए आए हैं चैनल को क्या कर दें, शेयर कर दें और लाइक कर दें। चलिए देखते हैं past continuous tense. Past continuous tense को पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में चेंज करते हैं। तो इसको भी देख लेते हैं, इसको कैसे चेंज किया जाता है हमारा। तो यहाँ पे देख सकते हैं पास्ट कंटिन्यूअस टेंस। तो पास्ट कंटिन्यूअस टेंस को कैसे चेंज करेंगे, they said, उन्होंने कहा, we were coming, हम आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि हम आ रहे हैं। तो यहाँ पे देखने वाली बात है कि हमारा पास्ट कंटिन्यूअस टेंस दिया गया है, क्योंकि कंटिन्यूअस टेंस में वाज या वर का प्रयोग करते हैं, इसी से आपको पहचान में आ जाएगा कि यह कौन सा टेंस है। तो आप टेंस भी ज़रूरत है पढ़ने की, पहले आपको टेंस को रिवीजन कर लेना है, तो यहाँ पर आपको पढ़ लेना है, ठीक है।
तो वैसे भी आप लोग टेंस पढ़े होंगे, क्योंकि आप लोग ट्वेल्थ में आ गए हैं तो आपको टेंस तो पढ़ाने की ज़रूरत भी नहीं है आपको नाइन्थ में, टेंथ में, इलेवेंथ में और जहाँ तक मेरा सवाल है ट्वेल्थ में भी आपको टेंस पढ़ाया जाता है। तो टेंस भी आप लोग को अच्छी तरीके से आ रहा होगा। अगर नहीं आता है तो आप लोग कमेंट करके बता दीजिएगा, उसको भी हम आपको एक टॉपिक वाइज बता देंगे। टेंस को एक ही वीडियो में पूरा टेंस भी बता सकते हैं, ठीक है। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, बस एक लेक्चर की बात है, तो आप लोगों को टेंस भी बता दिया जाएगा। अगर आप लोग टेंस अगर पढ़ना चाहते हैं तो कमेंट करके बताएंगे, आपसे ठीक रिक्वेस्ट है। चलिए देखते हैं दे सैड, दे सैड, यहाँ पे देखिए दे सैड है तो रिपोर्टिंग वर्ब को ऐसे ही लिख लेते हैं दैट, क्या लिखते हैं दैट की, यहाँ पे that they had been coming. यहाँ पे देखिए जो हमारी ये पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस है क्या हो गई, यहाँ पे देखिए हैड बीन का प्रयोग किया जाता है तो दे हैड बीन कमिंग हो जाएगा। अब चलिए देखते हैं मैं पास्ट परफेक्ट टेंस को किस में चेंज करते हैं। पास्ट परफेक्ट टेंस को यहाँ पे क्या हो गया, पास्ट परफेक्ट को पास्ट परफेक्ट ही सेंटेंस में, तो ऐसा तो नहीं हो सकता है। आप सोच रहे होंगे ऐसा नहीं हो सकता, लेकिन हम बता रहे हैं स्टूडेंट्स आपको बिल्कुल भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। पास्ट परफेक्ट टेंस को ही हम पास्ट परफेक्ट टेंस में ही चेंज करते हैं, इसमें आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए इसका भी एग्जांपल देख लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे ही सेड, ही सेड, तो आपको कहीं पे पास्ट परफेक्ट टेंस दे दिया, आप पता नहीं आप क्या चेंज करने लगे। तो यहाँ पे आप जब जैसे ही पास्ट परफेक्ट का कोई टेंस देखते हैं तो आपको वहाँ पे चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे देखेंगे he said I had done my work, I had done my work, इसको सेम वैसे ही कर देंगे। तो ही सेड that, क्या करते हैं, ही सेड that, वह कहता है कि he had done this his work done. अब देखिए माई का क्या हो जाएगा, हिज हो जाएगा। आई के अनुसार क्या आया था, माई आया था, तो ही के अनुसार क्या आ जाएगा, हिज हो जाएगा, ठीक है, हिज हो जाएगा। तो इसमें क्या हो जाएगा, हिज हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं he said that he had done his work, अपना कार्य कर रहा है, ठीक है, तो कर चुका है। यहाँ पे आगे चलते हैं, कुछ नोट चीज़ें हैं जो हमारी बहुत ही इंपॉर्टेंट ज़रूरत आपको है जानने की। चलिए यहाँ पे देख लेते हैं और यहाँ पे देखते हैं कि जो हमारा नोट में है उसको क्या लिखेंगे। तो द टीचर सेड, यानी कि पिताजी ने कहा कि the sun rises in the east, जो हमारा सूर्य होता है पूरब की ओर क्या होता है, पूरब की ओर से उगता है। तो यहाँ पे अगर इसको हम बनाएंगे तो the teacher said that the sun rises in the east. यहाँ पे आप सोच रहे होंगे गलत बता रहे हैं सर जी, बिल्कुल नहीं, आपको गलत नहीं बता रहे हैं, क्योंकि आपको जानने की ज़रूरत है नोट में। नोट में क्या जानने की ज़रूरत है, यूनिवर्सल।
यूनिवर्सल ट्रुथ। जो यूनिवर्सल ट्रुथ होते हैं हमारे, उसमें क्या करते हैं, उसमें कोई चेंजेस नहीं होते हैं हमारे। जैसे आपको सेंटेंस दिया रहेगा आपको वैसे ही लिख देना है। जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा होगा द टीचर सेड, यानी कि द टीचर सेड, यहाँ पे the teacher said the sun rises in the east, यहाँ पे इसको बिल्कुल वैसे ही आपको लिख देना है। द टीचर सेड यानी टीचर ने कहा कि the sun rises in the east. आप इसको बदल भी नहीं सकते हैं, आपको सूर्य, आप सूर्य पूरब से उग रहा है तो आप पश्चिम में नहीं उगा सकते हैं, क्योंकि हमारा यूनिवर्सल ट्रूथ है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, the sun rises in the east हो जाएगा। आगे चलते हैं, my mother, my mother said, मेरी माता ने कहा honesty is the best policy, जो ईमानदारी है आपकी बेस्ट, यानी कि आप, अ, ईमानदारी इज़ द बेस्ट पॉलिसी, ठीक है। हमारा जो ईमानदारी है बहुत ही हमारा सबसे अच्छा गुण माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसे भी यूनिवर्सल ट्रुथ है। ईमानदारी जो होती है हमारी बेस्ट पॉलिसी होती है, हमारी जो परिचय होती है, जो हमारा परिचय होता है हमारी ईमानदारी के द्वारा ही परिचय होता है। तो यहाँ पे देखेंगे माई मदर सेड, मेरी माता जी ने कहा, सेड डैट की honesty is the best policy, इसको वैसे ही लिख देना है। तो स्टूडेंट्स आपको आशा करते हैं वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो एक बार प्लीज़ आप लोग कमेंट ज़रूर करिएगा। आपको नेक्स्ट वीडियो में कौन सी वीडियो चाहिए उसको भी कमेंट करके बता दीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में स्टूडेंट। जय हिंद जय भारत। तब तक के अपना ख्याल रखिए। Take care, bye bye.